हेलो फ्रेंड्स, तो आज से फाइनली हम अपनी pharmacology third B pharmacy six semester को स्टार्ट कर रहे हैं। और बात करें यहाँ पर इसकी यूनिट फर्स्ट की, तो इस बार की जो हमारी यूनिट्स है ना वो हमारी काफ़ी ज़्यादा खाते पीते घर की है। मतलब आप देख सकते हो कितने ज़्यादा सिलेबस हमारी ले लेकर आई हैं, अमीर हैं सबके सब। तो बात करें यहाँ पर जो हमारी यूनिट फर्स्ट है, इसमें हमारे इस बार दो चैप्टर आते हैं। पहला हमारा आता है pharmacology of drugs acting on respiratory system, यानी कि जो हमारा श्वसन तंत्र होता है ना, सांस लेने वाला सिस्टम, वो चीज़ आती है। देन हमारे यहाँ सेकंड वाला आता है pharmacology of drugs acting on gastro intestinal tract, मतलब जीआई ट्रैक्ट, मतलब बोले तो हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, खाना पीने वाला सिस्टम, वो चीज़ हमारे यहाँ आती है। और दोनों ही चीज़ें हमारे जीवन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक तो आज की वीडियो में हम पहले इंट्रो जानेंगे कि हमको यूनिट फर्स्ट में एक्चुअल में पढ़ना क्या क्या कैसे, और उसके बाद जो हमारे इसमें पहला चैप्टर होगा respiratory system वाला, इसको हम यहाँ पर स्टार्ट भी कर देंगे। तो दो काम हम यहाँ आज की वीडियो में करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले एक हमारी थोड़ी सी राय सुन लो भाई, अगर मानते हो कुछ तो। तो देखो, इस बार जो हमारा 6 सेमेस्टर है उसका सिलेबस हमारा काफ़ी ज़्यादा लेंदी है। आपको बताइए छः सब्जेक्ट हैं और उनके अंदर जो हमारे सब्जेक्ट है ना, उनके अंदर का जो सिलेबस है ना वो भी हमारा काफ़ी ज़्यादा लेंदी है। तो एक बात तो फिक्स है कि अगर आपको 6 sem में अच्छा करना है तो आपको अभी से जो है मेहनत को स्टार्ट करना पड़ेगा। अभी से आपको रेगुलर वीडियोस, रेगुलर सारा कुछ, चाहे आप कॉलेज में पढ़ो चाहे कहीं से भी पढ़ो, पर आपको अभी से जो है स्टडी को शुरू करना पड़ेगा। तो बस पढ़ाई अपनी स्टार्ट कर दो, ऑल द बेस्ट आपकी पढ़ाई के लिए। बाकी बात करें जो हमारी यूनिट फर्स्ट है, इसमें बेसिकली देखा जाए तो हमारे दो चैप्टर आपको मैंने बता दिए और इन दोनों चैप्टर्स के अंदर हमारे बहुत सारे सब चैप्टर्स आते हैं। तो थोड़ा थोड़ा इनके बारे में जानते हैं क्या पढ़ेंगे। बाकी जो इनकी वीडियोज़ होंगी तो देखो इतना तो है कि हर एक के ऊपर एक सेपरेट वीडियो तो मिनिमम बनानी ही पड़ेगी। तो देखा जाए हिसाब से लगभग यूनिट फर्स्ट में हमारी दस से बारह वीडियो बनने वाली हैं। तो बस आप समझ लो, हमको भी बहुत मेहनत करनी है और आपको भी बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। तो जो हमारा चैप्टर वन रहेगा respiratory system के बारे में, उसमें मैं टोटल पाँच चीज़ों के बारे में पढ़ना है। पहला हमारा रहेगा एंटी अस्थमेटिक ड्रग, यानी कि जो हमारे अस्थमा को ठीक करते हैं, डिटेल्स मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में। देन सेकंड हमारा आएगा drugs use in management of COPD, तो सीओपीडी बीमारी है वो भी मैं आपको आगे बता दूंगा। देन यहाँ थर्ड आएगा एक्सपेक्टोरेंट्स एंड एंटीटसेसिव, यानी कि ये हमारे स्पीटम को बाहर निकाले काम करते हैं। ये सब चलो मैं आगे आपको बता दूंगा। देन चौथा हमारा चैप्टर आएगा नेजल डीकंजेस्टेंट और पांचवा हमारा इसमें आएगा रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट। तो देखते हैं सबके बारे में, मिनिमम एक एक वीडियोस तो सबके बारे में बनानी ही पड़ेगी, बना देंगे। और बात करें यहाँ सेकंड चैप्टर जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम वाला है, इसमें पहले हमें पढ़ना है एंटी अल्सर एजेंट, यानी कि जो अल्सर वगैरह हो जाते हैं हमारे सिस्टम में या हमारे गले में या पेट वगैरह में, उनको ठीक करने वाले ये हमारे ड्रग्स रहेंगे। देखो आपको इलाज मिलने वाला है जो हो जाते हैं वो। देन सेकंड हमारा रहेगा drugs for constipation and diarrhoea. Constipation बोले तो यहाँ पर जैसे कब्ज वगैरह हो जाती है, बाहर नहीं निकलता सामान, तो उसके लिए हमारी, और डायरिया हमारा ज़्यादा बाहर निकल रहा है तो उसके लिए, तो दोनों ही केस के लिए हमें यहाँ दवाइयों के बारे में पढ़ना है। थर्ड हमारा आता है अपेटाइट स्टिमुलेंट एंड सप्रेसेंट। तो अपेटाइट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को करने की चाह, यानी कि खाना पीना खाने की एक चाहत होती है ना भाई, भूख लगी है, भूख नहीं लग रही, एक तरह से भूख लगना और ना लगना। तो पहले केस में अगर हमको ना लग रही होगी तो हम उसको बढ़ाने वाले पढ़ेंगे, और दूसरे केस में हमको ज़्यादा लग रही है तो उसको कम करने के बारे में पढ़ेंगे। तो ये दोनों हमारी चीज़ें हो गई। देन चौथा हमारे यहाँ चैप्टर आएगा डाइजेस्टेंट एंड कार्मिनेटिव। तो डाइजेस्टेंट हमारा होगा जो खाना वगैरह को पचाने का काम करेगा हमारा, और कार्मिनेटिव्स होते हैं जब हमारे पेट में ज़्यादा गैस वगैरह से बन जाए, एकदम ऐसा लगता है फ्लैट एक अजीब अजीब सा लगता है, भरा भरा ज़्यादा लगता है, तो उस चीज़ को ये हमारा ठीक करने के काम करेगा। और जो हमारा लास्ट आएगा यहाँ चैप्टर डाइजेस्टिव system है वो आएगा, पहला हमारा आएगा एमेटिक्स और दूसरा आएगा एंटीएमेटिक, यानी कि हमें उल्टियाँ कराने वाला और उल्टियाँ रोकने वाला, दोनों ही के बारे में यहाँ पे पढ़ना है। तो ये मैंने यहाँ इसलिए डिफाइन कर दिया क्योंकि इनको तो मैं आगे आपके लिए करने वाला हूँ। तो ये था हमारा बेसिक इंट्रो, इनके बारे में पढ़ना है और अप्रोक्स 10 से 12 वीडियो सबके बारे में बनेंगी पूरी यूनिट के बारे में। तो बस आप अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो भाई, सारी वीडियो आपको आगे मिलने वाली हैं और बहुत कुछ होने वाला है। तो वीडियो को लाइक भी कर दिया करना, जिससे हमारा थोड़ा मतलब फोकस बढ़ता है यार, अच्छा लगता है, लाइक वगैरह हो जाते हैं तो ज़्यादा अच्छे से और ज़्यादा अच्छे से काम करने लगते हैं। तो अब हम बात करते हैं अपने चैप्टर वन के बारे में। तो ये हमारा रहेगा pharmacology of drugs acting on respiratory system, यानी कि जो हमारा respiratory system है उस पर हमारे कौन कौन से ड्रग्स काम करते हैं उन सभी की pharmacology को हमें स्टडी करना है, मतलब उनका mechanism of action, adverse effect, kinetic properties, ये सारी बातें। तो यहाँ बात करें तो ये हमें क्या पढ़ेंगे कि these are those drugs which act on the respiratory system, यानी कि इसके अंदर हमारे वो ड्रग्स आते हैं जो हमारे इस respiratory system में काम करेंगे और इस respiratory system के अंदर अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसको ठीक करने का ये काम करते हैं। तो देखो ऐसे तो हमको ये समझ आने वाला नहीं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं अपने एक दोस्त का respiratory system यहाँ मांग लेते हैं। कैसे करते हैं, तो यहाँ आपके सामने आ गया। तो ये हमारे शिवम भाई हैं, कुछ भी समझ लो भाई, बुरा मानने की बात नहीं है, बस समझाने के लिए लिया है, कोई भी शिवम हो सॉरी अभी से। तो ये हमारे शिवम भाई हमारे एक फ्रेंड है, उनका ये आपको स्केच दिख रहा होगा। तो ये हमारा है उनका respiratory system. तो इसी के बारे में हमको डिटेल्स में पढ़ना है और पहले तो हम जानेंगे एक बेसिक मैकेनिज्म। देखो अगर हमें किसी की प्रॉब्लम या उसको सॉल्व करना है तो तो पहले हमें उस प्रॉब्लम की जड़ तक पहुंचना है कि आखिर हमको वो प्रॉब्लम हुई कैसे। भाई ऑब्वियसली बात है, आपका दोस्त कह रहा है भाई बहुत परेशान हूँ, हेल्प कर दे, तो पहले ये तो पूछे भाई बताना परेशानी क्या, तभी तो हेल्प करूंगा। तो सेम फंडा है कि पहले हमें इस respiratory system के बारे में पढ़ना है कि आखिर ये हमारा होता क्या है, बेसिक फंडा क्या है। Then हम इसमें जो भी बीमारी होगी उनको हम देखेंगे और then ये हमारे ड्रग्स कैसे काम करते हैं उनको देखेंगे और जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएंगी, वेरी नेक्स्ट वीडियोस, उनमें हम क्या करेंगे एक एक करके इन सभी ड्रग्स के बारे में डिटेल्स में स्टडी करने लगेंगे। तो पहले हम समझते हैं कि respiratory हमारा होता क्या है। तो देखो हमारी जो भी बॉडी है तो हमको जीने के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। भाई शिवम पांडे भाई को क्या चाहिए यहाँ पे, ऑक्सीजन चाहिए, बुरा मत माना पांडे भाई। तो यहाँ क्या चाहिए इनको, ऑक्सीजन चाहिए जीने के लिए। तो हमारी जो भी बॉडी है उनके जितने भी सेल्स हैं सभी को चाहिए ऑक्सीजन, और वो ऑक्सीजन हमारी बॉडी में लाने का काम कौन करता है, हमारा यही respiratory system करता है। तो इसका एक बेसिक मैकेनिज्म या बेसिक सबसे मेन फंडा क्या हुआ कि ये हमारी बॉडी में ऑक्सीजन को लेके आता है और उसके बाद जो बचा हुआ हमारा सी ओ टू हमारे बॉडी में प्रेजेंट पहले से होता है उस सी ओ टू को बाहर करता है। अब सी ओ टू को बाहर करना भी ज़रूरी होता है क्योंकि अगर सी ओ टू हमारा ज़्यादा एक्यूमुलेट हो जाए बॉडी के अंदर तो ये हमारा क्या होता है, लीथल, यानी कि डेंजरस, यानी कि मर भी सकते हैं लोग इससे। तो ये दोनों चीज़ें हमारी यहाँ प्रेजेंट होती हैं। अब पहले हम बात करते हैं, बेसिक फंडा आप समझ गए क्या होता है ये हमारे respiratory system का, ये ऑक्सीजन को अंदर लेके आता है, हमारे ब्लड में पहुंचाता है यहाँ पे, और उसके बाद सी ओ टू को वापस लेके बाहर। तो ये इसका एक बेसिक मेन फंडा हो गया। तो अब बात करते हैं कि इसके अंदर हमारी कौन कौन सी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं और उन्हीं के अंदर कोई बीमारी होती है जिसको हम यहाँ ठीक कर रहे हैं। तो पहले नंबर पर यहाँ हमें दिख जाएगा नेजल कैविटी। तो नेजल कैविटी आप सब लोग अपने मुंह को भी शीशे में देखकर पता कर सकते हो, जब भी देखो तो ऊपर जो हमारी नोज़ है तो नोज़ और नोज़ के अंदर का जो भी पूरा चीज़ है ये हमारी नेजल कैविटी कहलाती है।
और खाना पीना खाते हैं तो वो हमारी माउथ कैविटी। देखो respiratory system में माउथ कैविटी को भी इंक्लूड करते हैं। रीज़न क्या है कि कई बार जब नाक हमारी बंद हो जाती है या ब्लॉक हो जाती है तो उस टाइम पर क्या होता है, मुँह से भी लोग सांस ले लेते हैं, तो इससे भी हमारी यहाँ हेल्प होती है। तो ये दोनों ही चीज़ें हमारी एक तरह से इन करती हैं, लेकिन मेन हमारा क्या है, नेजल कैविटी यानी कि हमारी नोज है। यहाँ पीछे की तरफ आपको दिख रहा होगा इस तरह का सीन, ये हमारा आ जाता है फेरिंग्स, और अगर इस भाषा में बोले respiratory system में तो हमारा हो जाएगा नेजोफेरिंग्स, यानी कि नेजो से हमारी नोज और फेरिंग्स हमारी यहाँ पर चीज़ें जो इनको कंट्रोल कर रही है। फिर यहाँ तक ये हमारा पूरा सीन हो गया। उसके बाद यहाँ पर देखा जाए तो इधर हमारा एक प्रेजेंट होता है लैरिंग्स। तो लैरिंग्स हमारे वोकल को कम्युनिकेट करता है, जो हम जैसे बोलते हैं ना, आवाज़ मैं अभी बोल रहा हूँ तो ये हमारा सब लैरिंग्स वगैरह, वोकल सैक वगैरह, ये सब चीज़ हमारी यहाँ इंक्लूड होती है। अब हमारी मेन चीज़ आती है जहाँ पे प्रॉब्लम मेनली होती है, तो वो हमारे यहाँ आता है ट्रैकिया। तो ट्रैकिया कुछ नहीं, एक तरह से हमारा पाइप है। जैसे मान लो घर में जब गैस वगैरह चलती है तो गैस हमारी यहाँ पर चल रही है और ये हमारा सिलेंडर है, तो सिलेंडर से इस गैस तक पहुँचाने के लिए हमारा पाइप लगा है। उसी तरह जो हमारे ये ट्रैकिया है या ये हमारे ब्रोंकस वगैरह, ये जो भी चीज़ है हमारी, ये हमारी इसी पाइप का काम करती हैं। और जो हमारे बाहर की चीज़ है यहाँ पर, ये हमारा ये यहाँ से मतलब हम ले रहे हैं गैस, और ये हमारे जो अंदर है यहाँ पर हम इसको यूटिलाइज कर रहे हैं। तो इस तरह ये पूरा फंडा हमारे यहाँ पर काम करता है। तो ये हमारे होते हैं ट्रैकिया। तो ट्रैकिया एक तरह से पाइप की तरह होते हैं, मतलब अंदर इसमें शेप होती है और बाहर आपको इस तरह के दिख जाएंगे। तो ये हमारे थोड़ा सा कार्टिलेज कैसे होते हैं, हड्डी वगैरह थोड़ी सी मिली होती है यहाँ पर, आप पकड़ के भी कभी देखोगे गला वगैरह थोड़ा सा आपको हार्ड दिखेगा। और इनके अंदर हमारे एकदम होलो होते हैं, मतलब यहाँ से एयर हमारी पास हो जाती है और ऊपर एक रिंग टाइप यहाँ पर स्ट्रक्चर सा आपको दिख जाएगा। तो ये हमारे इधर होते हैं और ये हमारे लंग्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। और यहाँ लंग्स को खोला तो हमारे ये इस तरह जाते हैं और ये हमारी पेड़ की जैसे ब्रांचेस होती हैं उनकी तरह हमें यहाँ देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर ये देखो, तो ये हमारा मेन हो जाएगा ट्रैकिया। ये जो चीज़ें हो जाएंगी इसको हम ब्रोंकाई बोलेंगे, और इनके भी अगर छोटे छोटे पार्ट्स कर रहे हैं इनको हम ब्रोंकियोल्स बोल सकते हैं। और उसके बाद जो लास्ट में हमारी ये चीज़ आती है इसको हम बोलते हैं एल्वियोली। और यही हमारी एक सबसे स्पेशल चीज़ है जो हमारी क्या करती है, ऑक्सीजन और सी ओ टू को बदलने का काम करती है। आगे मैं आपको समझा दूंगा। और इन सब के अलावा भी एक हमारे यहाँ बंदा होता है जो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है, वो हमारा होता है डायफ्राम। तो डायफ्राम का मेनली काम क्या होता है, वो यहाँ पर जो हमारी ये इनहेल और एक्सहेल हो रही होती है, ऑक्सीजन अंदर बाहर जो हम कर रहे होते हैं उसको ये मेंटेन करती है। तो ये बेसिकली आप यहाँ चीज़ों के बारे में समझ गए। अब यहाँ अगर इसमें दिखाई जाए तो ये मतलब तीन बेसिकली चीज़ें होती हैं। एक हमारा हो गया एयरवे जो मैंने आपको बताया, ये वाला जो हमारा पाइप है वो हमारा ये पूरा सीन हो गया एयरवे वाला। दूसरा हमारा हो गया लंग्स। लंग्स मतलब जो हमारे इस मेन फंडे को करेंगे, जो फंक्शनल यूनिट है, मतलब लंग्स के ही अंदर एक्चुअल में क्या होगा, हमारी जो भी रेस्पिरेशन वगैरह होगी वो हमारी लंग्स के अंदर होती है। देन थर्ड हमारे आते हैं मसल्स ऑफ रेस्पिरेशन, मतलब वो चीज़ें जो हमारी रेस्पिरेशन करेंगी। तो एक्चुअल में रेस्पिरेशन क्या है, एक्चुअल में रेस्पिरेशन ये है कि ऑक्सीजन अंदर आ रहा है और सी ओ टू हमारा बाहर जा रहा है। तो ये पूरा respiratory system है, लेकिन एक्चुअल में क्या है, ये दोनों का एक्सचेंज होगा कहाँ पर, हमारे ब्लड के अंदर होगा। और ब्लड के अंदर जो एक्सचेंज है यही हमारा एक्चुअल में रेस्पिरेशन हमारे यहाँ हो रहेगा। तो ये हमारी सारी चीज़ें हो गई, बेसिक फंडा आप यहाँ समझ गए।
तो अब हम अपनी जो है काम की चीज़ें देखते हैं कि हमारे लिए क्या क्या काम किए हैं जो हमारे इन ड्रग्स में काम आएगी। तो पहले नंबर पे हमारी आती है नोज या नेजल कैविटी, यानी कि ये हमारी मेन चीज़ यहाँ से क्या होता है कि हम कोई भी अपनी हवा वगैरह यहीं से लेते हैं, तो ये एक तरह से हमारा पाथ भी है। तो ये हमारी एक मतलब सबसे बाहर की चीज़ हो गई है, तो ये हमारे लिए एक मेन चीज़ हो गई। सेकंड नंबर पर हमारे यहाँ आता है ट्रैकिया। तो ट्रैकिया हमारा ये विंड पाइप है जो हमारा क्या करा है यहाँ से सारा, जैसे ये हमारा बीच का पाइप इंपॉर्टेंट है, उसी तरह हमारा ट्रैकिया जो हमारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर इनके अंदर हमारे ब्रोंकी और ब्रोंकियल्स आ जाते हैं, ये हमारे इसी ट्रैकिया के छोटे छोटे पार्ट्स हैं जो क्या करें, जैसे मान लो आ, कभी मतलब ये समझ लो कि एक टंकी लगी हुई है बड़ी सी, और उस बड़ी सी टंकी से पानी आ रहा है, तो वो बड़ी टंकी से क्या होगा, छोटी छोटी टंकी हमारी कोई किचन में गई, कोई बाथरूम में गई, कोई हमारे पर्सनल रूम में गई, कहीं गई, कोई वॉश बेसिन पर लगी, तो इस तरह हमारी छोटी छोटी टंकी इधर उधर बह जाती है। उसी तरह ये हमारा ट्रैकिया एक बड़ी सी हमारी हो गई चीज़, और जो छोटी छोटी हो गई ये हमारी क्या हो गई, ब्रोंकीज हो गई, ये बड़ी, ये दो जा रही हैं, और जो हमारी और छोटी हो गई ये हमारी ब्रोंकियल्स हो जाती हैं। तो ये बेसिकली हमारे यहाँ पर फंडा हो जाता है सारा का सारा, ठीक है। फिर यहाँ पर जो हमारे लंग्स होता है, इसके अंदर जो मेन फंडा होता है वो हमारा इन्हीं एल्वियोलाई के द्वारा होता है, एल्वियोलाई। तो पहली चीज़ हम समझते हैं नेजल कैविटी। नेजल कैविटी कुछ नहीं, सिंपल हमारा क्या है, एक्सटर्नल ओपनर है, यानी कि बाहर से जहाँ से हमारी चीज़ें अंदर आ रही हैं वो हमारी ये नोजल ट्री, यानी कि नोज या फिर नोस्ट्रिल हम बोल सकते हैं। नोस्ट्रिल जो आपके ये दो छेद है ना ऊपर, यही हमारे नोस्ट्रिल कहलाते हैं। और बीच वाली जो चीज़ होती है, ये अगर आपको ना पता हो, जैसे हमारी ये नोज होती है यहाँ पर, तो ये बीच वाली चीज़ होती है, इसको हम सेप्टम बोलते हैं। तो ये चीज़ें मेनली होती है। और यहाँ से हमारा क्या होगा, ओ टू अंदर आएगा और सी ओ टू हमारा बाहर जाएगा। सेकंड नंबर पर हमारी आती है ट्रैकिया। तो ट्रैकिया को मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, क्योंकि ये हमारा मेन चीज़ है जहाँ हमें अस्थमा की प्रॉब्लम होती है। तो ट्रैकिया में ये हमारा लेरिंग्स हो गया, ये यहाँ पे आप दिख जाएगा, और ये हमारा विंड पाइप हो गया, ट्रैकिया हो गई, इस तरह की हमारी होती है कार्टिलेज वो में थोड़ी सी, और ये हमारे जो दो छोटे हो गए ये हमारे ब्रोंकी कहलाते हैं। अब इसके अंदर की आपको यहाँ पे चीज़ देखो, तो इस तरह का हमारा ये पाइप होता है, ये आपको ओपनिंग यहाँ पर दिख रही होगी, और ये हमारा एल्वियोलाई है जो क्या करेगा, यहाँ पर हमको ऑक्सीजन और उसका एक्सचेंज करेगा। तो अभी देख लो, प्रॉब्लम मैं आपको आगे बताऊंगा, यहाँ पर आपको ये दिख जाएगा। फिर थर्ड नंबर पर हमारे यहाँ एल्वियोलाई आते हैं, तो ये आपको दिख जाएंगे इस तरह हमारे गुच्छे की तरह लगते हैं, जैसे अंगूर का गुच्छा हो, तो इस पूरे को हम एल्वियोलाई बोलते हैं। और ये हमारा डक्ट हो गया जिसके द्वारा ये जुड़े होते हैं, और ये जो अंदर का एक सिंगल है इसको हम एल्वियोलर सैक बोलते हैं, ठीक है। और जो पूरे एल्वियोलाई है इनको हम एयर सैक भी बोल सकते हैं। एयर सैक मतलब क्या, सैक का मतलब होता है थैला, एक तरह से मतलब थैला वगैरह होता है ना जिसमें हम चीज़ों को भर लेते हैं छोटी छोटी, वो हमारा थैला, और एयर मतलब हवा। तो ये एक तरह से हवा की हमारी थैली होती है। हवा की थैली क्यों, मतलब ऑक्सीजन और सी ओ टू की थैली हो गई ना, हवा के अंदर ही तो हमारी ऑक्सीजन सी ओ टू है, तो हमारा मेनली फंडा हो गया। अब हम बात करते हैं कि मैकेनिज्म, यानी कि ये चीज़ हमारी काम कैसे करती है, ये हम समझ लेते हैं, देन हम जो है इनके ड्रग्स के बारे में यहाँ ईजिली समझ लेंगे। तो मैकेनिज्म में हमारी दो ही चीज़ें आती हैं, हमारी इनहेलेशन, एक हमारी होती है एक्सहेलेशन। इनहेलेशन मतलब हमने O2 को अंदर लिया, एक्सहेलेशन हमने O2 को बाहर किया, CO2 को बाहर किया। समझो कैसे क्या हो रहा था। तो देखो यहाँ पर आपको दिख रही है ये हमारी है नेजल कैविटी। तो नेजल कैविटी में क्या हो रहा है एक्चुअल में कि सबसे पहले हमें समझो यहाँ से हमारा O2 यानी कि ऑक्सीजन हमारा यहाँ पे अंदर आया, यहाँ से अंदर आया, अंदर आने के बाद वो हमारा गया फेरिंग्स के बाद, यानी कि यहाँ तक पहुंचा। इसके बाद ये हमारा गया लैरिंग्स और वोकल सैक, यानी कि हमारे यहाँ पे पहुंचा। बस सीधी लाइन चल रही है, कुछ भी इधर उधर जाना नहीं है। फिर यहाँ से हमारा गया ट्रैकिया के पास, यानी कि ये बाइंड पाइप के पास, और इसके बाद वो हमारा गया ब्रोंकिस में, इन दोनों में मतलब बट गया, यहाँ से आने के बाद दोनों लंग्स में चला गया, और उसके बाद वो हमारे यहाँ पे ब्रोंकिस में गया, फिर ये ब्रोंकाइल में गया और इसके बाद वो हमारे एल्वलाई में चला गया। तो एल्वलाई आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, ये हमारे इस तरह के क्या होते हैं, एल्वलाइज होते हैं। अब यहाँ पर काम क्या होता है कि एल्वलाइज हमारे, जैसे मैं आपको यहाँ दिखा दूंगा अगर, तो एल्वलाई जो हमारे होते हैं वो यहाँ पर हमारे कैपिलरी के साथ कनेक्टेड होते हैं और कैपिलरी हमारी ब्लड कैपिलरी के साथ होती है। तो ब्लड कैपिलरी के साथ हमारे कनेक्टेड होते हैं। तो अब इसमें क्या होगा, ये एल्वलाइज जो हमारे हैं ये क्या करेंगे, यहाँ से ऑक्सीजन को इस ब्लड के अंदर, अगर आपको दिख रहा हो छोटे में थोड़े, तो यहाँ से ये ऑक्सीजन को इस ब्लड के अंदर हमारे भेज देते हैं और जो ब्लड के अंदर एक्सेस मात्रा में हमारा सी ओ टू है बेकार सा, उसको क्या करेंगे, अपने अंदर वापस भर लेते हैं। तो यही हमारा एक्चुअल में मेन मैकेनिज्म है जो हमारे इन एल्वलाइज के अंदर हो रहा है। तो बस इतना सा फंडा है, ये हमारा ब्लड वेसल या ब्लड कैपिलरी के साथ पहुंच जाता है और उसके बाद क्या होगा, वापस हमारा सी ओ टू इसी रास्ते से दोबारा यहाँ से बाहर निकल जाता है। तो ये हमारा मेन फंडा यहाँ पर हमारा गया। एल्वलाइज में क्या हुआ, यहाँ पर ऑक्सीजन हमारा आया और ब्लड कैपिलरी में, और वहाँ पे क्या हुआ, एक्सचेंज हो गया, ऑक्सीजन को दे दिया इसने ब्लड में और सी ओ टू को ब्लड से वापस ले लिया। अब ये सी ओ टू हमारा एल्वलाई से ब्रोंकाई के पास वापस, फिर यहाँ से ट्रैकिया के पास, ट्रैकिया के थ्रू हमारा लेरिंग्स में, फिर फेरिंग्स में और उसके बाद नेजल कैविटी के थ्रू हमारा बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा छोटा और सिंपल हमारा फंडा यहाँ पर होता है इस पूरे के पूरे respiratory system का। बाकी इसमें एक चीज़ और होती है कि जब हम सांस लेते हैं, यानी कि जब हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं तो हमारे फेफड़े क्या होते हैं, थोड़े से फूल जाते हैं, हमारे रिब्स वगैरह हो जाते हैं और ये डायफ्राम हमारा क्या चलता है, नीचे चला जाता है। और उसके बाद जब हम सांस छोड़ते हैं तो उसमें क्या होगा, डायफ्राम हमारा ऊपर जाएगा, इनको पुश करेगा और यहाँ से जो भी हमारा होगा बाहर निकल जाएगा, रिलैक्स यानी कि अपनी वापस इसी कंडीशन में आ जाता है डायफ्राम जैसे पहले था। तो ये बेसिकली फंडा था, आप लोग इसमें जानते होंगे। तो अब हमारे सामने प्रॉब्लम आती है क्या कैसे, तो हमारे सामने पांच चैप्टर आते हैं। पहला हमारा आता है एंटी अस्थमेटिक ड्रग, तो इसमें हमारा आता है अस्थमा। तो अस्थमा में क्या एक्चुअल में प्रॉब्लम हुई, तो देखो अस्थमा में क्या होता है, हमने आपको पूरा फंडा पता चल गया, सांस हम ऐसे लेते हैं, इधर से हमारा होता हुआ जाता है। तो इसमें हमारी बीच में एक चीज़ आती है ट्रैकिया, यानी कि जो अस्थमा है उसके लिए हमारा मेन चीज़ क्या होती है, ट्रैकिया होती है। तो यहाँ पर ट्रैकिया आपको दिख रही है, तो इसके अंदर का ये हमारा इस तरह होलो होता है। लेकिन अस्थमा केस में क्या होता है कि इसमें या तो कोई मतलब इन्फ्लामेशन हो जाती है, मतलब मान लो कोई इन्फेक्शन वगैरह हो गया या कोई बाहर से हमारे एंटीजन वगैरह, वो सब मैं आपको आगे वीडियो में क्लियर करूंगा जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी। लेकिन यहाँ मान लो कोई हमारा इन्फ्लामेशन वगैरह हो जाता है और इस चक्कर में क्या होगा, ये पाथवे हमारा हो जाता है शॉर्ट, और ये शॉर्ट ज़्यादा हमारा इस तरह से हो जाता है। तो अब देखो नॉर्मल बात है, इतनी जगह से तो हम सांस आराम से ले लेंगे, लेकिन अगर हमारा ये बंद हो गया, इतना ब्लॉक सा हो जाएगा, तो यहाँ से हम जो है सांस नहीं ले पाते, मतलब यहाँ से हमारी जो एयर है वो हमारे यहाँ से अंदर नहीं आती, और एयर अंदर नहीं आती तो ऑक्सीजन भी अंदर नहीं आती है, और ऑक्सीजन अंदर नहीं आती तो धीरे धीरे आपको पता है हमारे सेल जो है वो तड़पने लगते हैं, और अगर ज़्यादा देर तक ये हो जाता है तो भाई मर भी जाते हैं। तो ये बेसिकली हमारा होता है अस्थमा वाला फंडा। इसके लिए बहुत सारी दवाई चलती है, इनहेलर वगैरह चलता है। ये मेन फंडा है जिसको हम आगे वाले वीडियो में डिटेल्स में पढ़ेंगे, साथ में म्यूकस वगैरह ये सारा कुछ हम जो है नेक्स्ट वीडियो में अपने डिटेल पढ़ेंगे। तो बेसिक फंडा आपको पता चल गया कि एंटी अस्थमेटिक ड्रग्स क्या होते हैं, वो हमारे इसी अस्थमा को बचाते हैं। और अस्थमा में क्या होता है कि जो हमारे ये ट्रैकिया आपको दिख गया होगा पूरा पैसेज, इस ट्रैकिया हमारा ब्लॉक हो जाता है किसी वजह से, तो हमें सांस नहीं आती है, यानी कि यहाँ से पूरा देखो ये हमारा रास्ता रुक गया, एक तरह से मान लो पुल है हमारा लंग्स के लिए, यहाँ के लिए, तो ये हमारा पुल टूट गया या पुल, पुल हमारा ब्लॉक हो गया, तो यहाँ से ये हमारा सारा रुक जाता है। तो ये इसमें हम इनको ठीक करने के लिए एंटी अस्थमेटिक ड्रग के बारे में पढ़ेंगे। सेकंड हमारे आते हैं सीओपीडी। तो सीओपीडी बोले तो क्रॉनिक पल्मोनरी ऑब्स्ट्रक्टिव डिसऑर्डर। तो इसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि देखो पहली बात ये हमारा लंग्स के अंदर होता है। और लंग्स मैंने आपको बताया, लंग्स ही हमारी एक्चुअल में क्या होती है, फंक्शनल यूनिट है। पहली बात एक और जान लो, ये हमारा कई जगह आपको डिसऑर्डर देखने को मिलता है, कई जगह डिसीज के रूप में भी मिलेगा। और मैंने आपसे एक बार क्वेश्चन पूछा था, what is the difference between disorder and disease, तो आप लोग जो है कमेंट्स में लिखकर बताओ इस बार भी, क्योंकि वो दूसरे चैनल पर पूछा था, नहीं पता हो तो कमेंट्स में लिखकर बताओ what is the difference between disorder and disease. चलो यहाँ पे वापस आते हैं। तो सीओपीडी में एक्चुअल में क्या होता है कि जो हमारा ये एक तो लंग्स का डिसऑर्डर है, और लंग्स में आपको यहाँ पे दो चीज़ें दिख रही होंगी, एक हमारी आपको दिख रही होंगी ब्रोंकाई और एक यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे एल्वलाई। तो इन दोनों ही सीन में क्या हो जाता है, हमारी कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाती है। तो यहाँ पर जो हमारा सीओपीडी है, इसमें हमारी दो चीज़ें होती हैं, एक हमारी होती है इम्फाइसेमा। तो इम्फाइसेमा में क्या होता है, यहाँ पर जो आपको एल्वलाइज दिख रहे हैं, तो इन एल्वलाइज में क्या हो जाता है, ये डैमेज होने लगते हैं, यानी कि इस तरह से हमारे क्या हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं। और जब ये एल्वलाइज हमारे खराब हो जाते हैं तो ये अपना काम सही से नहीं करते, और एल्वलाइज ही हमारी ऑक्सीजन और सी ओ टू के एक्सचेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल थे। अगर ये हमारे खराब हो जाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, हमारे ये खराब होते ही हमें सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगेगी। जो कोरोना वगैरह चल रहा था वो भी हमारा आके डायरेक्टली इन एल्वलाइज पर ही आके अटैक कर रहा था, इसलिए भी हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था, क्योंकि यही हमारी मेन चीज़ है जिसको हम कुछ भी नहीं कर सकते भाई। अगर ये खराब हो गई तो सारा खीन बिगड़ जाता है। और इसीलिए क्या होता है, इसको क्रॉनिक भी बोला जाता है, क्योंकि ये हमारा ट्रीट नहीं होता है, प्रिवेंट क्योर वगैरह इतना मतलब नहीं होता एकदम ठीक से। तो ये हमारा पहला हो गया एम्फाइसेमा, जब हमारे क्या होते हैं एल्वलाइज में कोई डैमेज आ जाता है या कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। सेकंड हमारे आते हैं क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। तो ब्रोंकाइटिस आपको यहाँ पे ये दिख रहे होंगे, जो हमारे ये ब्रोंकाइज हैं इनमें कोई इन्फ्लामेशन हो जाती है, इनके अंदर आइटिस जहाँ भी वर्ड लग जाए I T I S, इसका मतलब होता है वहाँ पर इन्फ्लामेशन हो गई। तो इन्फ्लामेशन में जैसे ये हमारे ब्रोंकाई है भाई सेम ही है, जो हमारे ये वाला ट्रैकिया वाला पाइप है, जो हमारा ये पाइप है, बस सेम है, ये थोड़ा सा मोटा होता है, ये हल्के से पतले होते हैं। तो ये है, तो उसके अंदर जो हमारी ये चीज़ होता है यहाँ पर हमारी इन्फ्लामेशन आ जाती है और ये हमारे डैमेज होने लगते हैं खराब। तो इससे क्या होगा, यहाँ पर एक तो ये खराबी हो जाएगी और एक तरह से नैरो पैसेज हो जाएगा, पतला हो जाएगा और ब्लॉकेज हो जाएगा। तो इस सीन में क्या होगा, कोई भी हमारी जो एयर ऑक्सीजन है वो हमारे यहाँ से पास होकर अंदर बाहर नहीं जा सकते। और इस सीन में भी क्या होगा, हमको सांस लेने में दिक्कत होगी, यानी कि इसका भी सेम वही है जो अस्थमा में था, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग, सांस नहीं सही से ले पा रहे हैं, प्रॉब्लम हो रही है, और ज़्यादा ही अगर सीवर हो जाता है तो मरने के भी चांस आ जाते हैं इंसान के। तो ये हमारा सीओपीडी वाले चीन था। तो इसके बारे में कौन से इसको ठीक करेंगे, जो इसके ड्रग्स वगैरह होंगे वो हम अपने सेकंड चैप्टर में देखेंगे, जो अस्थमा के बाद वाले वीडियो में देखेंगे। देन हमारी थर्ड चीज़ इसमें आती है expectorant and anti tussive drug. तो देखो एक चीज़ आपको पता होगी कि हमारी जैसे नोज़ वगैरह होती है तो यहाँ पर हमारा म्यूकस भी बनता है, और जो हमारा ट्रैकिया हर तरफ हमारा म्यूकस बनता है। और म्यूकस क्या होता है एक्चुअल में, म्यूकस जरूरी क्यों होता है, क्योंकि जो भी हमारी स्मूथ मसल्स होते हैं, जितनी भी हमारी स्मूथ मसल्स हैं, जो भी हमारी स्मूथ मसल्स हैं, इनके यहाँ पर क्या होता है, म्यूकस की एक लेयर पतली होती है जिससे कोई भी पासेज वगैरह हो तो वो ईजिली हो सके। तो म्यूकस जरूरी भी है, म्यूकस रिलीज होता है हमारा। तो इन केस में क्या होता है, कभी कभी म्यूकस हमारा ज़्यादा रिलीज होता है, और जब म्यूकस ज़्यादा रिलीज होता है तो ये सब चीज़ें हमारी ब्लॉक होने लगती हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पे आपको दिखाया कि मान लो ये हमारा बंद है और यहाँ पर इतनी जगह बची है और यहाँ पर भी हमारा म्यूकस रिलीज हो, तो म्यूकस भी भाई यहाँ पर जगह Cover करेगा, तो यहाँ पर क्या होगा, हमारा बिल्कुल ही पैसेज ब्लॉक हो जाएगा और इस सीन में क्या होगा भाई, सांस नहीं ले पाएंगे और मर जाएंगे इंसान। तो इसीलिए यहाँ पर दो तरह के हमारे ड्रग्स हैं, पहला हमारा आता है एक्सपेक्टोरेंट, दूसरे हमारे थे एंटीटसिव। एक्सपेक्टोरेंट आप लोगों ने देखा होगा, जो मतलब ये हमारे वो होते हैं जो हमारे स्प्यूटम कफ यानी कि जो थूक वगैरह होता है या बलगम वगैरह होता है या कफ या जो म्यूकस वगैरह इसको बनता है उसी को हम ये सब बोलते हैं।
उनको यहाँ से बाहर निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। मतलब इनको दिया जाए तो किसी भी थ्रू से ये हमारे क्या होते हैं, बाहर निकलते हैं। और बाहर कैसे निकलते हैं, ये जो हमारा कफ वगैरह होता है थोड़ा सा बिस्कस होता है, तो इसको क्या करते हैं, डाइल्यूट कर देते हैं पतला, और ये हमारी बॉडी से ईजिली बाहर निकल जाता है। तो ये हमारे होते हैं एक्सपेक्टोरेंट का काम। और जो एंटी टसेसिव है ये हमारे इस कफ के बनने को ही सप्रेस कर देते हैं, यानी कि जो हमारा कफ सप्रेस है, कफ जो हमारे ये बनते हैं प्रोड्यूस म्यूकस वगैरह, इनको सप्रेस यानी कि कम कर देगा, तो इससे बाहर निकालने की इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती। तो इस तरह हमारे काम करते हैं। बाकी डिटेल्स में हम आगे इसको चैप्टर अपने थ्री में Cover करेंगे। फिर हमारे यहाँ आता है फोर्थ नेजल डीकंजेस्टेंट। तो ये हमारे नेजल कंजेस्टेंट को ठीक करते हैं। अब ये हमारा क्या है, तो एक तरह से कुछ नहीं, हमारी नाक बंद है, यानी कि जो आप देखते हैं ब्लॉक वगैरह अभी हमारी भी हो गई थी, बीमार थे तो, तो उस चक्कर में जो ब्लॉकेज वगैरह हो जाती है, ये हमारा पूरा बंद हो जाता है, इतना एरिया यहाँ से सांस नहीं ली जाती है, तो वो सबको ठीक करने के लिए हमारे आते हैं। एग्जाम्पल के लिए आपके सामने ये है, तो इसको हम भी यूज़ कर रहे थे, तो बस इसको खोलो और इसको लगा दो भाई शिवम भाई को, तो यहाँ पे लगा दो और अंदर ले लेते हैं किसकी, और सारा सीन ठीक हो जाता है। तो ये हमारे इसको ट्रीट करने के लिए हमारे नेजल डीकंजेस्टेंट बनाए गए हैं बहुत ज़्यादा। तो ये बेसिकली इतना नहीं है, वो हमारे थोड़े उस फॉर्म में आते हैं, वो बस दिखाने के लिए मैंने आपको ये दिखा दिया। तो बस ये हमारे नेजल कंजेशन को ठीक करते हैं, यानी कि जब हमारी नोज़ वगैरह क्या हो जाती है, नेजल कैविटी ब्लॉक हो जाती है, और भाई अगर यही ब्लॉक हो गया तो यहाँ से सांस तो ले नहीं पाएंगे, और इसीलिए भगवान ने हमारे क्या बनाया, यहाँ पर माउथ भी बनाया कि अगर कभी ये ज़्यादा ब्लॉक हो जाता है तो मुँह के द्वारा सांस ले लेते हैं। सोचो अगर ये ना होता तो, तो भाई क्या होता, सांस ही नहीं ले पाते। तो इसलिए सारा चीज़ हमारी सोच समझ के बनाई गई है। फिर यहाँ पर हमारा फिफ्थ आता है रेस्पिरेटर स्टिमुलेंट। तो इसमें बेसिकली क्या होता है कि ओवरऑल जो हमारा ये पूरा respiratory system है, ये जब अपना काम सही से नहीं करता, पूरा डाउन हो जाता है, तो इस पूरे को ही स्टिमुलेट कर देते हैं, मतलब बढ़ा देते हैं इन सबके काम को। तो उसके लिए हमारे होते हैं रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट। अब ये किसकी चीज़ों को बढ़ा सकते हैं, देखो अगर कहीं पे प्रॉब्लम हो रही है सीओपीडी की, या रेस्पिरेशन पूरा डिप्रेस हो गया, या काम करना बंद कर देता है, या हमारे न्यूट्रनल एपनिया हो जाता है। एपनिया क्या होता है, देखो बच्चे जो होते हैं नए जन्मजात होते हैं बच्चे, उनमें क्या होता है पुश लग जाता है एकदम। जैसे आपने देखो ना कोई कोई मूवीज़ वगैरह में कि भाई बच्चा सांस नहीं ले रहा, बच्चे की आवाज़ नहीं आ रही, रोने की आवाज़ नहीं आ रही, ये नहीं हो रहा, तो वहाँ पर एक तरह से पुश हो जाती है, उनकी सांस में सारा कुछ एकदम बंद हो जाता है। तो उन सब सीन में हम जो है रेस्पिरेटर स्टिमुलेंट का यूज़ करते हैं, जो क्या करते हैं एकदम रेस्पिरेशन को बढ़ा देंगे, जल्दी जल्दी सांस अंदर बाहर पूरी होने लगती है और बंदे ठीक हो जाते हैं। तो बस हमारी ये या तो हमारे respiratory system को बढ़ाएगी, और अगर ज़्यादा डाउन हो गया तो उसको एक नॉर्मल कंडीशन तक ले आती है। तो ये मेनली हमारा काम होता है रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट का, जिसको हम अपने चैप्टर फाइव में बहुत ही ज़्यादा डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो ये था बेसिकली हमारा एक जनरल इंट्रो पूरा का पूरा pharmacology of drugs acting और respiratory system का। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, सारा कुछ समझ आ गया होगा। अब हम अपनी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम Cover करेंगे अपने एंटी अस्थमेटिक ड्रग्स को बिल्कुल डिटेल्स में और एक सिंगल वीडियो में। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and serious आप अभी से हो जाओ, पढ़ाई वगैरह करना आप अभी से स्टार्ट कर दो। तो मिलते हैं आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।